दोस्तों नमस्कार आप देखने हैं दबी एदवाई नियूज मैं बीवेका इन दिनों बिहार के मान्य मुखमंत्रि नितीश कुमार जी जल जीवन हर्याली अभियान को जोर सोड के साथ चलार हैं और पहले चरन के दोड़े में उन्होंने चमपारन से प्रारंब किया पस्षिम चमपारन पुर्वी चमपारन होते हुए नवादा और अगाबाद सहित अन जीला में उन्होंने जल जीवन हर्याली के बारे में आम लोगों को विस्तार से जानकारी दिया उन्होंने कहा कि साथ नीश्चे कारकरम के तहद हमने चरन बद तरीके से काम किया हर घर में नल से जल पहुँचाने की योजना को प्रारं किया सौचाले हर घर में बनाने का अभियान का सुरुआत किया हर घर में बिजली पहुँचाने का काम किया महिलाओं को 35 परतिसत नौकरी में आरक्षन देने की बात कही साथ ही साथ आबादी के हिसाब से बिहार में इस्कूल बनाने का काम किया और छातराओं को 9 किलास में जाने के बाद साइकिल और पोसाक देने की योजना मैंने तयार किया और लड़कियों को साइकल देने का काम किया जिससे लड़कियां को आने जाने में इश्कूल में दिक्कत नहीं हो हर तरह के काम किये जा रहा है, सरकों का निर्मान कराया जा रहा है, पुल-पुलिया बनाया जा रहा है जल जीवन हरियाली के तहद सुध जल लोगों तक पहुंचाने के लिए चरनबद तरीके से काम किये जा रहे हैं ब्रिक्ष लगाने की योजना है चुकि जीवन बचाने के लिए जल को बचाना होगा और जल के साथ साथ हरियाली के आवे सकता है चुकि प्रकृतिक में जो बदलाव आढ़ा है इस बदलाव को रोकने के लिए हरियाली यानि ब्रिक्ष लगाना अतियावे सक है बिहार सरकार के मुखिया होने के नाते हमने हर छेतर में काम किया लोगों को महलाओं को आरक्षन पचास परतिसत मैंने दिया जिसकी कारण आज जिला परिसद अध्यक्ष नगर निगम अध्यक्ष जिला परिसद के अलावे नगर निगम के अलावे नगर पंचायत मुखिय सहीत हर पद पर आज महलाओं को आने का मौका मिला नौकड़ी में 35-35 वैकेंसी निकलने पर नौकड़ी महलाओं को दी जाएगी तरह तरह की योजनाएं हैं जो आम लोगों के हित के लिए आम लोगों के जीवन अस्तर को उपर उठाने के लिए काम किया जा रहा है चरनबद तरीके से जल जीवन हर्याली के तीसरे चरन के दोड़े में इन दिनों नितीश कुमार जी लगे हुए है नवादा के रजवरी में उन्होंने महती सभा को संबोदित किया साथ ही साथ और अंगाबाद भी पहुँचे और वहां भी लोगों को संबोदित किया साथ ही साथ अनजीला में भी उन्होंने जाकर लोगों को जागरू करने का अभियान छेड़ा है यही नहीं रुकने वाले वो एक मानव स्रिंखला भी बनाने जाड़ है जो लोगों को एक संदेश जाए कि जल जीवन हर्याली जो अभियान है इसमें साड़े लोग जुड़ें और इसका लाब साड़े लोगों को हो इसके लिए हर वेक्ति को कमर कसना होगा और हर वेक्ति को इस अभियान से जुड़ना होगा तब जाकर कहीं आम लोगों को विकास आम लोगों का होप आएगा गंगा जल हर वेक्ति को पहुँचाया जाएगा जल सुद्धिकरन के लिए भी बहुत सारी योजिनाएं बनाई जा रही है कई योजिनाओं का सिला न्यास और उद्गाटन भी नितिश कुमार जी ने दोड़े के करम में करना प्रारंग किया है और अन्ने कई तरह के कामों की भी बढ़न उन्हों ने किया और साथ ही साथ कहा कि महलाओं के कहने पड़ी हमने सराब बंदी कानून बनाया जिसका लाब आम लोगों को अतधिक हो रहा है महलाओं को घरेलू हिंसा से बच बच रही है महलाओं घरेलू हिंसा से सराब पीने से रुपिय की छती के साथ साथ महलाओं के साथ घरेलू हिंसा आए दिन होती रह तो दोस्तों कई तरह की योजनाय उन्होंने बनाई है और काम कर रहे हैं आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को सेर करें और कॉमेंट भी लिखें कि यहां वियान सही है या आप क्या सोचते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्र सब्सक्राइब करें ताकि आप मेरे साथ लगातार जूड़े रहें इसके लिए लाल वटन और घंती अवस्त दवा देंगे और मेरे फेस्बूक पेज को लाइक करना ना भूले दन्दवादें